नमस्कार दोस्तों, मैं विशाल एस्ट्रोलॉजर स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल palm astrology में। आज दोस्तों हम भाग्य रेखा की बात करेंगे। तो भाग्य रेखा जो होती है निम्न प्रकार की होती है। काफ़ी सारी भाग्य रेखाएँ होती है दोस्तों, कभी कहीं से शुरू हो जाए कभी कहीं से। तो आज हम कुछ भाग्य रेखाओं के बारे में बात करेंगे दोस्तों। तो फर्स्ट भाग्य रेखा सीधी और लंबी शनि पर्वत तक जाए तो ऐसे जातकों का जीवन भाग्य, जीवन भर भाग्य साथ देता है। अगर देखिए स्पष्ट जो है रेखा सीधी और लंबी भाग्य रेखा तक जाए, इस प्रकार देखिए दोस्तों चालू होके शनि पर्वत तक अगर जाती है भाग्य, तो ऐसे जातकों का जो होता है भाग्य काफ़ी ज़्यादा परिपूर्ण रहता है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा उत्तम रहता है ऐसा भाग्य। सेकंड बात कर लेते हैं, अगर भाग्य रेखा का अंत सूर्य पर्वत पर हो तो जातक कला और साहित्य के क्षेत्र में मान सम्मान प्राप्त करता है। और इधर से बात कर लेंगे दोस्तों, अगर किसी का भाग्य जीवन रेखा के इस पोल से सूर्य पर्वत तक जाता है दोस्तों, तो ऐसे जातक बहुत ही मान प्रतिष्ठा सम्मान प्राप्त करते हैं और इसको कमाई का साधन बनाते हैं। जो होता है फेम पॉपुलैरिटी से ये जो है मनी अर्निंग जो सोर्स होता है वो गेन काफ़ी ज़्यादा करते हैं, अगर किसी का भाग्य इस प्रकार हो दोस्तों। फिर बात करें, अगर भाग्य रेखा सीधी बुध पर्वत तक जाए तो जातक को व्यापार में सफलता मिलती है। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, बुध पर्वत जो होता है बिजनेस की लाइन है और भाग्य अगर इस प्रकार घूमे बुध पर्वत की तरफ तो ऐसे जातकों का जो है बिजनेस पॉइंट जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है दोस्तों। बिजनेस करने की एबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। फिर बात करेंगे फोर्थ, अगर भाग्य रेखा पहले शनि पर्वत तक जाए पश्चात बृहस्पति के पर्वत तक मुड़ जाए तो जीवन में असाधारण सफलता मिलती है। ऐसे जातकों का दोस्तों इस प्रकार अगर जा रहा हो और बृहस्पति पर मुड़ गया हो भाग्य, बीच से चालू है जीवन रेखा से और इस प्रकार मुड़ जाए बृहस्पति पर्वत पे, तो ऐसे जातकों को दोस्तों अपार सफलता प्राप्त होती है, असाधारण सफलता जिसकी कोई धारणा नहीं हो। ऐसे जातकों का सट्टेबाजी में, लॉटरी में और तरह तरह के जो होता है बीसी मंडल, ये सब में भी काफ़ी ज़्यादा जो है प्रोग्रेस करते हैं और अचानक से धन लाभ का चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं ऐसे जातकों के। फिर बात करेंगे दोस्तों, अगर भाग्य रेखा शनि पर्वत को क्रॉस करती हुई दूसरी उंगली को तीसरे पर्व के बीच तक पहुंचे, अगर देखिए दोस्तों किसी की भाग्य रेखा अगर लंबी हो एकदम और इस प्रकार पहुंच जाए तो अमान्यजनक मृत्यु बताता है दोस्तों, अपमानजनक मृत्यु। ऐसे जातकों का दोस्तों अधिकतर आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग मिलके कहीं ना कहीं कुछ हमला हो जाता है ऐसे जातकों पे या कुछ दिक्कत आ जाती है कभी, तो इस प्रकार की मृत्यु होती है ऐसे जातकों के। अगर भाग्य रेखा मणिबंध की तीसरी रेखा से शुरू होकर शनि पर्वत तक जाए तो जातक को गहरी चिंता व सदमा लगता है। अब ये देखिए, इसमें दोस्तों मणिबंध रेखा तीन प्रकार की होती है, किसी किसी जातकों में दो ही होती है। अगर यहाँ से बीच से शुरू होके इस प्रकार शनि पर्वत तक जाए तो ऐसे जातकों का दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सदमा लगता है, इनको अपने जीवन में चिंता व्यतीत करती है। ऐसे जातक जो होते हैं चिंतित रहते हैं, सदमापूर्ण रहते हैं। फिर बात करेंगे दोस्तों, अगर मणिबंध की पहली रेखा से आरंभ होकर भाग्य रेखा शनि पर्वत तक जाए तो जातक बचपन से ही ज़िम्मेदारी का बोझ उठाता है दोस्तों। इस प्रकार तीन लाइनें हैं, तीसरी लाइन में से पहली लाइन से अगर इस प्रकार जाए भाग्य रेखा शनि पर्वत तक तो काफ़ी ज़्यादा जिम्मेदारियों का सामना करता है और लाइफ में अपार सफलता भी प्राप्त करता है दोस्तों। और ऐसे जातक कर्मठ रहते हैं दोस्तों, क्योंकि इनका कुछ ऐसा ही विधान रहता है स्टार्टिंग से ही कि इनको जो है अपना जो राजपाट है वो भी आगे चल के मेंटेन करना होता है दोस्तों। अगर भाग्य रेखा जंजीरदार बनकर हृदय रेखा को क्रॉस करे तो प्रेम और रोमांस में मामले में जातक को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इस प्रकार देखिए दोस्तों, अगर जंजीर में रेखा बन जाए और स्ट्रेट शनि पर्वत तक जाए तो ऐसे जातकों का जो है प्रेम संबंध रोमांस मामले में जो है काफ़ी ज़्यादा कमी पूर्ण महसूस होती है दोस्तों, या इनसे होता ही नहीं है। अगर भाग्य रेखा लहरदार होकर शनि पर्वत तक जाए तो जातक का स्वभाव झगड़ालू होता है। अगर इस प्रकार देखिए दोस्तों, लहरदार होकर शनि पर्वत तक अगर भाग्य रेखा जाए तो जातक झगड़ालू प्रवृत्ति का होता है, मन चंचल होता है या उसकी बात उन्नति में भी बाधाएं डालती है। ऐसे लोगों का खुद पे नियंत्रण नहीं रहता है दोस्तों, जिसकी लहरेदार रेखाएं हो। तो इस प्रकार भी हम भाग्य को देख सकते हैं दोस्तों। फिर अगर भाग्य रेखा चंद्र पर्वत से शुरू होकर शनि पर्वत तक जाए तो पहली और तीसरी उंगली लंबी और नुकीली हो तो जातक को भविष्य में होने वाली घटनाओं का पूर्वाभास हो जाता है दोस्तों। अगर चंद्र से किसी की रेखाएँ हों और पहली और तीसरी अनामिका और तर्जनी, ये दो उंगली अगर नुकीली हो दोस्तों, तो ऐसे जातकों को पूर्ण रूप से जो है पूर्वाभास होता है कि इन फ्यूचर इनके साथ क्या होगा, किस प्रकार की फील्ड में जो है कैसी उन्नति प्रदान होगी या उनमें प्रोग्रेस होगा कि नहीं होगा, ये भी इनको खुद ही पता चल जाता है, पूर्वाभास हो जाता है दोस्तों। अगर किसी जातक का दोस्तों इस प्रकार जीवन रेखा, जीवन रेखा, माइंड रेखा और इस प्रकार अगर निशान हो तो अगर भाग्य रेखा जीवन रेखा से निकल कर शनि पर्वत तक जाए तो जातक अपनी मेहनत से अपने भाग्य का निर्माण करता है। इस प्रकार दोस्तों जीवन रेखा से शुरू होकर शनि पर्वत तक अगर जाए तो ऐसे जातक उनके माता पिता के सहायक सिद्धि होते हैं दोस्तों। ऐसे जातक जो होते हैं माता पिता को बहुत ही सुख प्राप्त करवाते हैं दोस्तों फ्यूचर में। तो ये भी काफ़ी अच्छा इंडिकेट है। तो और बता देते हैं दोस्तों, इस प्रकार अगर रेखाएँ हो, भाग्य रेखा, अगर शनि पर्वत तक इस प्रकार पहुँचे भाग्य रेखा, हथेली के केंद्र से निकल के, बीच से निकल के जो है शनि पर्वत तक पहुँचे, तो ऐसा जातक सेल्फ मेड होता है दोस्तों। ऐसा जातक खुद के बलबूते पे जो है सफलता प्राप्त करता है। तो बहुत सारे इंडिकेट होते हैं दोस्तों भाग्य रेखा के। अगर भाग्य रेखा हथेली के केंद्र से निकलकर मध्यमा के तीसरे पर्व पर चली जाए तो जातक के लिए भाग्यहीनता का संकेत होता है। इस प्रकार केंद्र से निकलकर मध्यमा के तीसरे पूर्व पे चला जाए दोस्तों तो ऐसा जातक जो होता है भाग्यहीन होता है इन फ्यूचर लाइफ में। तो इस प्रकार भी हम देख सकते हैं। अगर स्पष्ट और सीधी भाग्य रेखा बृहस्पति पर्वत पर जाए तो जातक को हर क्षेत्र में सफलता मिलती है, शादी के बाद भी भाग्य चमकता है। इस प्रकार चंद्र पर्वत से कुछ कुछ लेके अगर बृहस्पति तक भाग्य रेखा जाए तो ऐसे जातक को अपार सफलता मिलती है दोस्तों, हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। शादी के बाद भी इनका भाग जो है बदल बदलता है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा उन्नति होती है। बदलने का मतलब ये नहीं कि दोस्तों सफलता इनका साथ छोड़ देगी, काफ़ी ज़्यादा उन्नति होती है ऐसे जातकों की। तो दोस्तों ये कुछ भाग्य रेखा के इंडिकेट थे। तो उम्मीद करूँगा दोस्तों हमारे वीडियोस आपको ऐसे ही पसंद आते रहें और वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी ना हो के मैं अगर आपको अच्छा लगेगा तो मैं इस पर दूसरे पार्ट्स भी लेके आऊँगा। तो इसमें बहुत सारे इंडिकेट होते हैं भाग्य रेखा के, वो भी मैं आपको बताऊँगा क्या है क्या नहीं है। तो मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। और लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करिए और प्यार दीजिएगा दोस्तों। हमारे पुराने व्यूवर्स को भी बता देंगे, काफ़ी दिनों से मैं वीडियोस नहीं डाल रहा था, अब डाल दिया हूँ। डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूँगा, अगर किसी को भाग्य रेखा या हस्तरेखा से जो रिलेटेड इशू है, हस्तरेखा के कोई भी इशू हो या उनको दिखाना हो हस्तरेखा, तो मैं अपना नंबर जो है कमेंट कर दूँगा। तो मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।